चौदह नवंबर का दिन हर साल डायबिटीज़ डे के नाम पे मनाया जाता है। बैंटिंग एंड बेस्ट जिन्होंने इंसुलिन बनाई थी उनकी याद में मनाया जाता है। Blood Sugar चेक आप हर साल में एक बार ज़रूर करवाएं, जिनको नहीं है, जिनको है उनको तो बड़ा फ्रिक्वेंटली टेस्ट करना पड़ेगा। आपको एक तो एक्टिव रहना पड़ेगा, exercise करें, बाज़ार का खाना अवॉइड करें, घर का सिंपल खाना खाएं। डायबिटीज़ का तो एपिडेमिक आने वाला है और 20-25 साल के बाद कम से कम आधी पॉपुलेशन डायबिटिक होगी। चौदह नवंबर का दिन हर साल डायबिटीज़ डे के नाम पे मनाया जाता है। ये हमारे दो साइंटिस्ट हुए हैं, बैंटिंग एंड बेस्ट, जिन्होंने इंसुलिन बनाई थी, उनकी याद में मनाया जाता है। मेरी तरफ से ए, लोगों को सबसे पहला संदेश ये है कि अपनी शुगर चेक करवाएं। किसी को भी शुगर हो सकती है, हो सकता है उसको पता ना हो, तो चेक करने से ही पता चलता है। तो नंबर दो कि हिंदुस्तान में पूरा India एक फैमिली है, खाली घर में ही शुगर होना ज़रूरी नहीं है, पूरे India में ही एक फैमिली है, सभी का ब्लड सेम है, जीन सेम है, जो डायबिटीज़ जीन है हर एक में प्रेजेंट है। तो किसी को भी शुगर हो सकती है, किसी भी समय प्रेसिपिटेट हो सकती है, बीस साल की उम्र में, तीस साल की उम्र में, चालीस साल की उम्र में। तो शुगर चेक कराएं तो आपको पता चल जाएगा whether you are diabetic. And everybody should go blood sugar check आप हर साल में एक बार ज़रूर करवाएं, जिनको नहीं है, जिनको है उनको तो बड़ा फ्रिक्वेंटली टेस्ट करना पड़ेगा। एंड पोस्टपोन करने के लिए शुगर को आपको एक तो एक्टिव रहना पड़ेगा, exercise करें, ज़्यादा कारों का इस्तेमाल ना करें, साइकिल चलाएं। दूसरा ये है कि फास्ट फूड अवॉइड करें। ये जो जंक फूड है, मतलब जितना भी है, इसके कारण डायबिटीज़ का इंसिडेंस बड़ी जल्द तेज़ी से बढ़ रहा है और डायबिटीज़ पंद्रह बीस साल के बच्चों को टाइप टू डायबिटीज़ निकल रही है। और जो बच्चे खाली मोमोज़ एंड ये बर्गर और फिंगर चिप्स खाते हैं, उनमें डायबिटीज़ बड़ी जल्दी सामने आ रही है। जो diabetes otherwise average age diabetes की सामने आने के लिए पैंतालीस से पचास साल हुआ करती थी व्हेन जब हम बच्चे थे, लेकिन वही डायबिटीज़ अब पंद्रह साल की उम्र में हो रही है। और वो लोग जिनको पंद्रह साल की उम्र में डायबिटीज़ हो जाएगी, वो पैंतालीस पचास साल की उम्र में उनको कॉम्प्लिकेशन सारी सामने आ जाएंगी, किडनी, हार्ट, तो जो बुढ़ापा है वो क्रिपल्ड होगा। तो मेरी लोगों से यही गुजारिश है कि बाज़ार का खाना अवॉइड करें, घर का सिंपल खाना खाएं और exercise करें। जितने भी junk food, packed food avoid करें और कोला, ये जो कोल्ड ड्रिंक्स हैं ये अवॉइड करें, उसके बदले जूसेस पिएं या नारियल पानी पिएं। मतलब वापस रिवर्स गियर लगाना है आपको, जो हमारी हिंदुस्तानी डाइट आज से तीस चालीस साल पहले हुआ करती थी उस पर। अगर आपने अदरवाइज़ डायबिटीज़ का तो एपिडेमिक आने वाला है और बीस पच्चीस साल के बाद कम से कम आधी पॉपुलेशन डायबिटिक होगी।
तो इसे बचने के लिए यही आप प्रिकॉशन ले सकते हो, एक्टिव रहें और ये बाहर का खाना अवॉइड करें।
Take One अब आपके WhatsApp पर। WhatsApp करिए hi nine seven two eight two five three six six three पर।